नमस्कार, VKB NEWS के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं DESH_PRADESH और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। मंत्री नवाब मलिक को अदालत से राहत मिली है। भाजपा के मोहित कंबोज भारतीय द्वारा दायर मानहानि केस के सिलसिले में नवाब मलिक को अग्रिम जमानत मिल गई है। वहीं परमबीर सिंह को भी राहत मिली है। चांदीवाल आयोग ने उनके खिलाफ जारी जमानती वारंट को रद्द कर दिया है, मगर उनसे मुख्यमंत्री राहत कोष में पंद्रह हजार रुपए जमा करने को कहा गया है। उधर ठाणे में कोरोना का भयंकर विस्फोट हुआ है। एक वृद्धाश्रम में सड़सठ लोगों के कोरोना पॉजिटिव होने से हड़कंप मच गया है। तो पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने महाराष्ट्र की महाविकास आघाड़ी सरकार को महाविश्वासघाती आघाड़ी सरकार बताया है। उन्होंने आरोप लगाया है कि उद्धव ठाकरे धोखे से मुख्यमंत्री बने हैं। इस बीच फिल्मी दुनिया के लिए एक दुखद खबर है। कोरियोग्राफर शिवा शंकर मास्टर का निधन हो गया है। वे बहत्तर साल के थे और पिछले कुछ समय से कोरोना से संक्रमित थे। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
आर्यन खान केस में भाजपा के मोहित कंबोज भारतीय द्वारा दायर मानहानि केस के सिलसिले में नवाब मलिक को अग्रिम जमानत मिल गई है। भाजपा के मोहित कंबोज भारतीय द्वारा दायर मानहानि केस में मझगांव मजिस्ट्रेट की अदालत ने एनसीपी नेता नवाब मलिक को पंद्रह हजार रुपयों के निजी मुचलके पर अग्रिम जमानत दी और उन्हें पांच हजार रुपए जमा करने के लिए भी कहा। कोर्ट ने मामले की अगली सुनवाई तीस दिसंबर तक रखी है। दरअसल जब से क्रूज पार्टी ड्रग्स केस के सिलसिले में अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को गिरफ्तार किया गया था, तब से मलिक नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी एनसीबी और इसके जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े पर ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने कंबोज समेत अन्य पर भी कई तरह के आरोप लगाए। इस प्रकरण में हर दिन अलग-अलग आरोपों से एनसीबी के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े को घेरने वाले महाराष्ट्र के मंत्री नवाब मलिक उस वक्त कानूनी पचड़े में फंस गए थे जब उनके ऊपर मोहित कंबोज ने मानहानि का मुकदमा ठोका था। कंबोज ने इससे पहले नौ अक्टूबर को नवाब मलिक को नोटिस जारी किया था, जिसमें उन्होंने मंत्री से मानहानिकारक बयान देने से बचने को कहा था। हालांकि नवाब मलिक ने पीछे हटने के बजाय ग्यारह अक्टूबर को कुछ समाचार चैनलों पर आरोपों का दोहराया है। उसी दिन कंबोज ने मलिक को एक और नोटिस भेजा, जिसमें कहा गया था कि उन्होंने जो कहा है उसे साबित करें या फिर इस तरह के दावे करना बंद कर दें, लेकिन मलिक ने आरोपों को दोहराना जारी रखा।
मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह आज महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच कर रहे आयोग के समक्ष पेश हुए। परमबीर सिंह की पेशी के बाद जस्टिस के यू चांदीवाल आयोग ने उनके खिलाफ जारी जमानती वारंट को रद्द कर दिया और उनसे मुख्यमंत्री राहत कोष में पंद्रह हजार रुपए जमा करने को कहा। बता दें कि तत्कालीन गृह मंत्री और एनसीपी नेता अनिल देशमुख के खिलाफ परमबीर सिंह द्वारा लगाए गए वसूली के आरोपों की जांच के लिए साल मार्च में एक सदस्यीय आयोग का गठन किया गया था। पैनल ने इससे पहले परमबीर सिंह पर कई मौकों पर पेश होने में विफल रहने के लिए जुर्माना लगाया था और उनके खिलाफ जमानती वारंट भी जारी किया था। परमबीर सिंह ने आरोप लगाया था कि अनिल देशमुख ने पुलिस अधिकारियों से शहर में बार और रेस्टोरेंट से 100 करोड़ रुपए प्रति माह वसूली करने के लिए कहा था। परमबीर सिंह को एंटीलिया बम कांड के बाद मार्च में मुंबई पुलिस आयुक्त के पद से हटा दिया गया था। जबरन वसूली के एक मामले में मुंबई की एक अदालत द्वारा फरार घोषित परमबीर सिंह छह महीने बाद पिछले गुरुवार को सार्वजनिक रूप से सामने आए और अपना बयान दर्ज करवाने के लिए मुंबई अपराध शाखा के समक्ष पेश हुए। सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें गिरफ्तारी से अस्थायी सुरक्षा प्रदान की है। कोरोना मामलों में कमी आने के साथ ही जिंदगी पटरी पर लौट रही थी कि इसके नए वेरिएंट से दुनिया में एक बार संकट की स्थिति फिर उत्पन्न हो गई है। दक्षिण अफ्रीका में इस नए वेरिएंट की पहचान की गई है। मुंबई समेत देश भर में अलर्ट की स्थिति देखने मिली है। इसी बीच महाराष्ट्र के ठाणे में कोरोना का भयंकर विस्फोट हुआ है। ठाणे जिले के एक वृद्धाश्रम में सड़सठ लोगों के कोरोना पॉजिटिव होने से हड़कंप मच गया है। बताया गया है कि इन सभी को ठाणे के अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। ठाणे सिविल अस्पताल के civil surgeon doctor Kailash Pawar ने बताया कि वृद्धाश्रम में सड़सठ लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, जिनमें पांच स्टाफ हैं, यानी स्टाफ को छोड़कर वृद्धाश्रम में रह रहे बासठ लोगों के कोरोना वायरस से संक्रमित होने की पुष्टि हुई है। इससे पहले जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर मनीष रेंगे ने बताया था कि भिवंडी तालुका के खड़ावली में स्थित मातोश्री वृद्धाश्रम में रहने वाले कुछ लोगों की तबीयत खराब होने की सूचना मिलने के बाद 109 लोगों की चिकित्सकों की टीम ने जांच की थी। उन्होंने बताया कि उनमें से इकसठ लोगों की जांच के नतीजे पॉजिटिव आए। अधिकारी ने बताया कि इन बुजुर्गों के पांच रिश्तेदार भी कोरोना वायरस की जांच में संक्रमित पाए गए और उन्हें भी अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। अधिकारी ने बताया कि जिला प्रशासन इन लोगों के स्वास्थ्य पर नजर रख रहा है और संक्रमण के प्रसार को रोकने के लिए उचित कदम भी उठा रहा है। पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने महाराष्ट्र की महाविकास आघाड़ी सरकार को महाविश्वासघाती आघाड़ी सरकार बताया है।
साथ ही उन्होंने आरोप लगाया कि उद्धव ठाकरे धोखे से मुख्यमंत्री बने हैं। जावड़ेकर ने कहा कि उद्धव ठाकरे सरकार ने आज दो साल पूरे कर लिए। हमने इसे ज्यादा भ्रष्ट, मौका परस्त और जन विरोधी सरकार राज्य में नहीं देखी। उन्होंने अपना नाम महाविकास आघाड़ी रखा है। मैं उन्हें महाविश्वासघाती आघाड़ी नाम देना चाहता हूं। उन्होंने लोगों को धोखा दिया है और राजनीति का अपराधीकरण किया है। पूर्व केंद्रीय मंत्री ने कहा कि लोगों ने 2019 विधानसभा चुनाव में शिवसेना भाजपा को अपना वोट दिया था, लेकिन शिवसेना ने राज्य की सबसे भ्रष्ट सरकार का मुख्यमंत्री बनने के लिए प्रतिद्वंदी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस से हाथ मिलाना चुना। दरअसल Uddhav Thackeray accidental chief minister हैं। वह धोखेबाजी से मुख्यमंत्री बने हैं। उन्होंने धोखा दिया और मोदी विरोधियों के साथ गठबंधन कर लिया। इस दौरान उन्होंने महाराष्ट्र सरकार के कई मौजूदा और पूर्व मंत्रियों पर नाम लिए बगैर आरोप लगाए। कहा कि एक बड़ा मंत्री है जिसके घर पर आयकर विभाग ने रेड की, एक हजार करोड़ से ज्यादा रुपए बेनामी संपत्ति के रूप में मिले। एनसीपी से एक अन्य मंत्री को इसीलिए गिरफ्तार किया गया क्योंकि उन्होंने विसल ब्लोअर पर हमला किया था। एक तीसरा मंत्री है जिसने मुंबई में उन्नीस सौ तिरानवे सीरियल बॉम्ब ब्लास्ट में शामिल अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम से सस्ते दामों पर जमीन खरीदी। कोरियोग्राफर शिवाशंकर मास्टर का निधन हो गया है। वह बहत्तर साल के थे और पिछले कुछ समय से कोरोना से संक्रमित थे, जिसके बाद उनके इलाज के लिए उन्हें हैदराबाद के आईजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। शिवाशंकर की मदद के लिए हाल ही में बॉलीवुड एक्टर सोनू सूद ने मदद के हाथ बढ़ाए थे। कोरोना वायरस से संक्रमित होने के बाद शिवाशंकर और उनके बड़े बेटे दोनों ही कुछ दिन पहले कोरोना वायरस के शिकार हुए थे। शिवाशंकर की तबीयत ज्यादा खराब होने लगी, जिसके बाद उन्हें आईसीयू में शिफ्ट कर दिया गया था, जहां रविवार रात उन्होंने अंतिम सांस ली। शिवाशंकर के निधन से साउथ इंडस्ट्री को गहरा झटका लगा है। शिवाशंकर के निधन की जानकारी के बाद film maker S S Rajamouli और सोनू सूद सहित कई सितारों ने दुख जाहिर किया। सोनू सूद हाल ही में तब उनकी मदद के लिए आगे आए थे जब ये खबरें सामने आई कि आर्थिक तंगी के कारण उनका परिवार इलाज अच्छा नहीं करा पा रहा है। सोनू सूद ने ट्वीट कर लिखा कि शिवाशंकर मास्टर जी के निधन की खबर सुनकर बहुत दुख हुआ। हमने उन्हें बचाने की पूरी कोशिश की, लेकिन भगवान को कुछ और ही मंजूर था। हम मास्टर जी को हमेशा याद करेंगे। भगवान परिवार को इस दुख से सहने की शक्ति दे। Film maker S S Rajamouli ने ट्वीट किया कि उनके साथ फिल्म मगधीरा में काम करने का यादगार अनुभव रहा। भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। उनके परिवार के साथ मेरी संवेदनाएं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि संसद में कामकाज में ज्यादा से ज्यादा भागीदारी निभाने का वक्त है। हम हर विषय पर खुली चर्चा करने को तैयार हैं और हम ये भी चाहेंगे कि संसद में सवाल हो और शांति भी हो। इस बीच देश के प्रधान न्यायाधीश ने कहा कि मधुमेह के इलाज में काफी अधिक खर्च होता है, इसलिए ये आवश्यक है कि सरकार मधुमेह की देखभाल के लिए सहायता और सब्सिडी प्रदान करे। साथ ही इस समस्या से निपटने के लिए अधिक स्वास्थ्य पेशेवरों को प्रशिक्षित करने और सेवा में लाने की भी जरूरत है। उधर दिल्ली से मुंबई जा रही स्पाइसेस जेट की फ्लाइट में नशे में धुत एक महिला यात्री ने ऐसा हंगामा मचाया कि फ्लाइट के टेक ऑफ को रोकना पड़ा। वहीं दूसरी ओर उत्तर प्रदेश में रविवार को रद्द यूपी शिक्षक पात्रता परीक्षा मामले में पेपर लीक गिरोह के 29 सदस्यों को अलग-अलग जिलों से गिरफ्तार कर लिया गया है। यहां तक कि एसटीएफ की जांच में टीईटी पेपर लीक के तार सचिवालय से जुड़े नजर आ रहे हैं। तो सिख फॉर जस्टिस ने किसानों से संसद का घेराव करने और खलिस्तानी झंडा फहराने की अपील करते हुए एक ऑनलाइन वीडियो जारी किया है। इस खलिस्तानी संगठन ने युवाओं को भड़काने की कोशिश फिर से शुरू कर दी है। देश की इन पांच बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संकेतों में विपक्ष को नसीहत दी कि वो संसद सत्र को रोकने को नहीं, बल्कि कामकाज में ज्यादा से ज्यादा भागीदारी निभाने को अपनी सफलता का पैमाना माने। उन्होंने कहा कि हम हर विषय पर खुली चर्चा करने को तैयार है। सरकार हर सवाल का जवाब देने को तैयार है। आजादी के अमृत महोत्सव में हम ये भी चाहेंगे कि संसद में सवाल हो और शांति भी हो। संसद में सरकार के खिलाफ, सरकार की नीतियों के खिलाफ उचित आवाज उठे, लेकिन संसद की गरिमा, पीठासीन पदाधिकारियों की गरिमा, इन सब के विषय में हम वो आचरण करें जो आने वाले दिनों में देश की युवा पीढ़ी को काम आए। संसद को कैसा चलाया, कितना अच्छा चलाया, कितना अच्छा योगदान किया, उस तराजू पर तोला जाए, न कि किसी ने कितना जोर लगाकर संसद के सत्र को रोक दिया, इसे पैमाना माना जाए। यह मानदंड हो भी नहीं सकता। मानदंड तो यह होगा कि संसद में कितने घंटे काम हुआ, कितना सकारात्मक काम हुआ। संसद के शीतकालीन सत्र को अत्यंत महत्वपूर्ण बताते हुए पीएम ने कहा कि देश आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। आजादी के दीवानों ने जो सपने देखे थे, उन सपनों को पूरा करने के लिए सामान्य नागरिक भी अपना कोई ना कोई दायित्व निभाने का कोशिश कर रहा है। ये खबरें भारत के उज्जवल भविष्य के लिए शुभ संकेत है। डायबिटीज मरीजों और उनके परिजनों को जल्द ही खुशखबरी मिल सकती है। सरकार डायबिटीज को नियंत्रण में रखने और इसके इलाज में उपयोगी दवाइयों और चिकित्सा उपकरणों पर सब्सिडी दे सकती है। इसकी उम्मीद इसलिए है क्योंकि सरकार को इसकी सलाह किसी और ने नहीं, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस एन वी रमन ने दी है। प्रधान न्यायाधीश ने कहा कि मधुमेह के इलाज में काफी अधिक खर्च होता है, इसलिए आवश्यक है कि सरकार मधुमेह की देखभाल के लिए सहायता और सब्सिडी प्रदान करे। सरकार को इन समस्या से निपटने के लिए अधिक स्वास्थ्य पेशेवरों को प्रशिक्षित करने और सेवा में लाने की भी जरूरत है। एक आजीवन बीमारी और गरीबों का दुश्मन करार देते हुए उन्होंने कहा कि स्थानीय आबादी को लक्षित करके भारत विशिष्ट अध्ययन करना अनिवार्य है, जिससे उचित उपचार प्रोटोकॉल विकसित करने में मदद मिलेगी। चीफ जस्टिस ने कहा कि राष्ट्र उसके नागरिकों का स्वास्थ्य सर्वोपरि है और हमने अपने लिए जो विकासात्मक लक्ष्य निर्धारित किए हैं, उसके लिए भी यह जरूरी है। जब भारतीय वैज्ञानिक और शोधकर्ताओं ने महामारी फैलने के कुछ महीनों के भीतर कोविड 19 रोधी टीके के लिए मिलकर काम किया तो हम बहुत उत्साहित थे। हालांकि हम मधुमेह के लिए एक स्थायी इलाज खोजने के करीब भी नहीं हैं, जो एक पुरानी बीमारी है। मेरी एक ही इच्छा है कि इसका इलाज मिल जाए। इसके लिए वैज्ञानिकों और शोधकर्ताओं को पूरा ध्यान देना होगा। दिल्ली से मुंबई जा रही स्पाइस जेट की फ्लाइट में नशे में धुत एक महिला यात्री ने ऐसा हंगामा मचाया कि फ्लाइट के टेक ऑफ को रोकना पड़ा। दिल्ली से मुंबई जाने वाली स्पाइस जेट की फ्लाइट को टी थ्री ने शनिवार रात सात बजकर पैंतालीस मिनट पर टेक ऑफ करना था। जानकारी के मुताबिक पहले वह मास्क नहीं बंध रही थी। एयर होस्टेस ने उन्हें काफी समझाने की कोशिश की, लेकिन वह नहीं मानी। साथ ही यात्रियों ने भी उनसे मास्क पहनने और सीट पर ठीक से बैठने के लिए कहा, लेकिन वह चिल्लाने लगी। धमकी देते हुए कहने लगी कि वह तुम सबको देख लेगी। मामला गंभीर होते देख यात्रियों ने भी हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। मामले की सूचना पायलट को दे दी गई। मामले की गंभीरता को समझते हुए पायलट ने फ्लाइट के टेक ऑफ को टाला। यात्रियों ने कहा कि कोरोना काल में यह महिला यात्री नियम कायदे नहीं मान रही है और उनके साथ बदसलूकी कर रही है। इसके बाद मामले की सूचना एटीसी को दे दी गई और फ्लाइट वापस आई। महिला यात्री को फ्लाइट से नीचे उतार दिया गया। इस घटना के कारण करीब 200 से अधिक यात्रियों को दो घंटे तक परेशान होना पड़ा। एयरपोर्ट अधिकारियों के अनुसार घटना की जांच की जा रही है। हंगामा मचाने वाली महिला यात्री को ब्लैकलिस्ट में भी डाला जा सकता है। उत्तर प्रदेश में रविवार को यूपी शिक्षक पात्रता परीक्षा रद्द कर दी गई। पेपर लीक गिरोह ने उनतीस सदस्यों को अलग-अलग जिलों से गिरफ्तार कर लिया गया है। एसटीएफ की जांच में टीईटी पेपर लीक के तार सचिवालय से जुड़े नजर आ रहे हैं। सचिवालय से संविदा पर तैनात कर्मचारी इस गिरोह में सक्रिय सदस्य है। इसके अलावा कई सरकारी कर्मचारियों के भी तार गिरोह से जुड़े होने के सबूत मिले हैं। इसमें झांसी का अनुराग देश, आम्बेडकर नगर का फौजदार वर्मा उर्फ विकास, अयोध्या कपासी का कौशलेंद्र प्रताप राय और झांसी का चंदू वर्मा शामिल है। अयोध्या के कौशलेंद्र राय के पास से टीम ने कई अहम दस्तावेज बरामद किए हैं। बताया जा रहा है कि हर जिले में अलग-अलग माफियों ने पेपर लीक करवाया था। बता दें कि कौशाम्बी से गिरफ्तार रोशन सिंह लैब टेक्नीशियन है, जबकि प्रयागराज से गिरफ्तार सत्यप्रकाश सिंह सरकारी टीचर है और लखनऊ से गिरफ्तार कौशलेंद्र सचिवालय का संविदा कर्मचारी है। ADG law and order Prashant Kumar ने बताया कि परीक्षा में किसी भी गड़बड़ी को रोकने के लिए नकल माफिया और सॉल्वर गैंग पर नजर रखने के लिए जाल बिछाया गया था। मुखबिर और खुफिया जानकारी के आधार पर शनिवार रात से अब तक 26 लोगों को गिरफ्तार किया गया है।
केंद्र सरकार ने तीन नए कृषि कानूनों को वापस ले लिया है, लेकिन इसके बावजूद प्रदर्शनकारी किसान आंदोलन को जारी रखने पर अड़े हुए हैं। इसी बीच भारत में बैन खालिस्तानी संगठन सिख फॉर जस्टिस एक बार फिर इसका फायदा उठाने के लिए युवाओं को भड़काने की कोशिश कर रहा है। दरअसल सिख फॉर जस्टिस ने किसानों से संसद का घेराव करने और खालिस्तानी झंडा फहराने की अपील करते हुए एक ऑनलाइन वीडियो जारी किया है। याद रहे, इससे पहले सिख फॉर जस्टिस की अपील पर दिल्ली के लाल किले पर खालिस्तानी झंडा फहराने की घटना हो चुकी है। खुफिया एजेंसियों ने दिल्ली पुलिस और अन्य एजेंसियों को सतर्क रहने के लिए कहा है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सिख फॉर जस्टिस का चीफ गुरपतवंत सिंह पन्नू रिकॉर्डेड संदेश भेजकर लाल किले की तरह ही 29 नवंबर को देश की संसद पर खालिस्तान के झंडे लगाने के लिए उकसा रहा है। इस दौरान पन्नू को यह कहते हुए सुना जा सकता है कि देश को आजाद कराने के लिए भगत सिंह ने पार्लियामेंट में बम फेंका था। ट्रैक्टर को हथियार बनाकर तुम 29 नवंबर को खालिस्तान के केसरी झंडे को भारत की संसद पर चढ़ा दो। इस काम के लिए सिख फॉर जस्टिस सवा लाख डॉलर का इनाम देगी।
कोरोना ने नए रूप में पलटवार किया है। दक्षिण अफ्रीका में पहली बार पहचाना गया कोरोना वायरस का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन अब तक 15 से अधिक देशों में फैल चुका है। तो पंजाब नेशनल बैंक स्कैम के भगोड़े हीरा कारोबारी मेहुल चौकसी ने एक बार फिर से अपने किडनैपिंग की आशंका जाहिर की है। उसकी ओर से दावा किया गया है कि अवैध तरीके से उसे भारत ले जाने की कोशिश की जा सकती है। इस बीच पाकिस्तान के जमात इस्लामी ने देश में बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी को लेकर इमरान खान सरकार के खिलाफ अपना विरोध तेज कर दिया है। इस विरोध प्रदर्शन में बेरोजगार युवाओं की संख्या तेजी से बढ़ रही है। उधर कोरोना महामारी के कारण तकरीबन दो सालों से बंद बॉर्डर को सिंगापुर और मलेशिया ने फिर खोल दिया है। इसके खुलने से लोगों को काफी सुविधा होगी। इसके अलावा चीन ने एक बार फिर से भारत की जमीन हड़पने वाली सलामी स्लाइसिंग रणनीति शुरू कर दी है। इसके जरिए ही चीन भारत की जमीन पर कब्जा जमाता रहा है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
दुनिया के कई और देशों में कोविड 19 के नए स्वरूप ओमिक्रॉन के मामले सामने आने के बाद कई सरकारों ने अपने अपने देश की सीमा बंद करने जैसे कदम उठाए हैं। ओमिक्रॉन के अधिक संक्रमण होने और इसके वैक्सीन को बेअसर करने को लेकर डर बना हुआ है। दक्षिण अफ्रीका में पहली बार पहचाना गया कोरोना वायरस का यह नया वेरिएंट अब तक 15 से अधिक देशों में फैल चुका है। वहीं वैज्ञानिकों का कहना है कि अभी यह स्पष्ट नहीं है कि कोरोना वायरस का यह स्वरूप पहले सामने आए स्वरूपों से ज्यादा खतरनाक है या नहीं। नए वेरिएंट की पहचान दक्षिण अफ्रीका के अनुसंधानकर्ताओं ने कुछ दिन पहले ही की थी और अभी तक इसके ज्यादा संक्रमण होने या इससे मरीज के गंभीर रूप से बीमार पड़ने या इसके टीके के असर को नकारने जैसी जानकारियां उपलब्ध नहीं हो पाई है। लेकिन कई देशों ने एहतियाती कदम उठाए हैं। अब तक कोरोना वायरस का ओमिक्रॉन नामक नया वेरिएंट दुनिया के 15 से अधिक देशों में मिल चुका है। इनमें दक्षिण Africa, Botswana, Belgium, Hong Kong, Israel, Britain, Netherland, Germany, check गणराज्य, Austria, Denmark, Australia, Italy, Canada और फ्रांस शामिल है। इजराइल ने विदेशी लोगों के प्रवेश पर पाबंदी लगाने का निर्णय लिया है। हांगकांग से यूरोप और उत्तरी अमेरिका तक कई जगहों के वैज्ञानिकों ने इस स्वरूप की मौजूदगी की पहचान की है।
पंजाब नेशनल बैंक स्कैम में भगौड़े हीरा कारोबारी मेहुल चौकसी ने एक बार फिर से अपने किडनैपिंग की आशंका जाहिर की। मेहुल चौकसी ने दावा किया कि मुझे गैर कानूनी और अवैध तरीके से भारत ले जाया जा सकता है। फिलहाल खराब सेहत की वजह से वह एंटीगा में अपने घर पर है। इसी साल मई में मेहुल चौकसी अचानक से एंटीगा से लापता हो गया था। कुछ समय बाद उसे डोमिनिका में पकड़ा गया था। चौकसी ने कहा कि मैं अपने मानसिक स्वास्थ्य की बुरी स्थिति के लिए मदद मांग रहा हूं, क्योंकि मैं लगातार डर से सहम गया हूं। पिछले कुछ महीनों में अपने अनुभवों के सदमे से स्तब्ध हूं। मैं अपने डॉक्टरों की सिफारिशों के बावजूद अपने घर से बाहर कदम रखने में असमर्थ हूं। मैं अब हर कीमत पर लाइमलाइट से बचना चाहता हूं। मेरा खराब स्वास्थ्य मुझे कहीं जाने और कुछ भी करने की अनुमति नहीं देता है। मेरे वकील एंटीगा और डोमिनिका दोनों केस में कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि विजयी होऊंगा, क्योंकि मैं एक एंटीगा का नागरिक हूं जिसे मेरी इच्छा के खिलाफ एक अलग देश में अपहरण करके ले जाया गया था। याद रहे कि इससे पहले मेहुल चौकसी के परिवार और वकीलों ने आरोप लगाया था कि चौकसी को एंटीगा के जॉली हार्बर इलाके से भारतीय एजेंसियों के एजेंटों ने किडनैप कर लिया था और फिर 23 मई को उसे जबरन डोमिनिका ले जाया गया था। पाकिस्तान की जमात इस्लामी ने देश में बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी को लेकर इमरान खान सरकार के खिलाफ अपना विरोध तेज कर दिया है। इस विरोध प्रदर्शन में बेरोजगार युवाओं की संख्या तेजी से बढ़ती जा रही है। रिपोर्ट के अनुसार देश में एक करोड़ नौकरियों का दावा करने वाली इमरान खान सरकार के झूठे वादों के विरोध में ये युवा प्रदर्शन में शामिल हुए। विरोध प्रदर्शनों का नेतृत्व जमात इस्लामी के आमिर सिराजुल हक ने किया था। उन्होंने रैली को संबोधित करते हुए इमरान सरकार के उन वादों का उल्लेख किया जिन्हें पूरा करने में वह पूरी तरह से विफल रही। इसके साथ ही उन्होंने सरकार पर यह भी आरोप लगाया कि पाकिस्तान में गरीब और अमीर वर्गों के लिए न्याय के अलग-अलग मापदंड तय है। उन्होंने कहा कि अगर इस्लामाबाद में कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के सामने वाली ऊंची इमारतों को नियमित किया जा सकता है तो कराची के नस्ला टावर को लेकर ऐसा ही क्यों नहीं किया जा सकता। ऐसा इसीलिए है क्योंकि इस्लामाबाद के टावर में लग्जरी फ्लैटों का मालिकाना हक अभिजात वर्ग के लोगों के पास है। सिराजुल हक ने कहा कि सत्तारूढ़ पार्टी ने 2018 के आम चुनाव में धांधली से जीत हासिल की, लेकिन उन्होंने कहा कि वो मौजूदा शासन का समर्थन करने वालों को उन पुरानी रणनीति का उपयोग करने की अनुमति नहीं देंगे। साथ ही कहा कि युवा पीढ़ी के लिए जमात इस्लामी उम्मीद की आखिरी किरण है।
कोरोना महामारी के कारण तकरीबन दो सालों से बंद बॉर्डर को सिंगापुर और मलेशिया ने फिर खोल दिया है। यह दुनिया के सबसे व्यस्त बॉर्डरों में से एक है, जहां से कोरोना काल से पहले हर दिन लाखों लोग यात्रा करते थे। इसके खुलने से लोगों को काफी सुविधा होगी। जो लोग दो साल से अपने परिवार और दोस्तों से नहीं मिल पाए हैं, उन्हें उनके लिए बेहद खुशी का मौका है। सिर्फ उन्हीं लोगों को यात्रा की अनुमति होगी जिनका टीकाकरण हो चुका है। हालांकि कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के सामने आने के बाद इस बात की उम्मीद जताई जा रही है कि बॉर्डर फिर से बंद भी हो सकता है। नए वेरिएंट के खतरे को लेकर चिंतित सिंगापुर प्रशासन का कहना है कि प्रस्थान से पहले सभी यात्रियों की नकारात्मक कोविड 19 टेस्ट रिपोर्ट होनी चाहिए और मलेशिया पहुंचने पर भी यात्रियों का टेस्ट किया जाना चाहिए। गौरतलब है कि महामारी से पहले तीन लाख मलेशियाई रोजाना सिंगापुर जाते थे। मार्च 2020 में सीमा के अचानक बंद होने से दोनों तरफ हजारों लोग फंस गए थे और अपने परिवारों से दूर हो गए थे। सिंगापुर सरकार के दिशा निर्देशों के अनुसार नई व्यवस्था के तहत दोनों तरफ के 1440 यात्री बिना आइसोलेशन के बॉर्डर क्रॉस कर सकते हैं। हालांकि उनके पास स्थायी निवास या वीजा होना जरूरी है। चीन ने एक बार फिर से भारत की जमीन हड़पने वाली सलामी साइलेंसिंग रणनीति शुरू कर दी है। चीन के साथ जारी सीमा विवाद के बीच पारंपरिक चारागाह भूमि में चराई पर भारतीय सेना के प्रतिबंधों ने पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा के साथ पीपल्स लिबरेशन आर्मी द्वारा सलामी साइलेंसिंग के लिए अहम इलाकों को छोड़ दिया है और पशुपालन को प्रभावित किया है, जो खानाबदोश निवासियों की एकमात्र आजीविका है। इंडियन आर्मी के इस बैन से चीन को सलामी साइलेंसिंग रणनीति को क्रियान्वित करने के लिए खुला मैदान मिल गया है। चीन ने अपने खानाबदोशों के लिए इन इलाकों को खोल रखा है। ये चीनी खानाबदोश पीपल्स लिबरेशन आर्मी की आंखों के रूप में काम करते हैं, यानी इनके जरिए ही चीन भारत की जमीन पर कब्जा जमाता है। भारत ने एक ओर जहां अपने खानाबदोशों पर पाबंदी लगा रखी है, वहीं चीन ने उसे पूरी तरह से छूट दे रखी है। दूसरी तरफ भारतीय सेना द्वारा भारतीय खानाबदोशों को अपने पशुओं को हॉट स्प्रिंग फिंगर से लेकर न्यालोंग योकमा और न्यालोंग गोगमा तक फैले पारंपरिक चारागाह पर अपने पशुओं को चराने से प्रतिबंधित किया गया। इन इलाकों को सेना Kailash range, Rechenla, Rezangla, black top, Gurung hill और फुरतसुर कार्पो के रूप में पेश करती है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।